Thank you pastor Vinod. और सबको शबात शलोम और एक बार।
Shabbat Shalom.
Shabbat Shalom.
और अब हम लोग देखने वाले वचन जो इस सीजन का वचन होगा एक्चुअली सीजनल वर्ड एंड जो सीजन में हम लोग है आज इस समय उसके बारे में थोड़ा आपसे मैं बात करना चाहता हूँ। अभी देखिए लास्ट वीक पिछले हफ्ते में uh, मैंने एक छोटा सा वचन लिया था एक करीब 10-12 मिनट के लिए। ब्रदर जैक के पहले ब्रदर जैक ने मेन वर्ड लिया था शबात के बारे में और मैंने करीब 10 मिनट के लिए बताया था नए साल के बारे में। एंड दोबारा सबको याद दिलाना चाहता हूँ that we are in the period of the new year. हम लोग नए साल के समय में है। जो हम लोग देखते हैं <clears throat> निर्गमन के किताब से, निर्गमन 12 और 1 में जो परमेश्वर ने मोशे से कहा था कि सुनो मोशे, तुम्हारा नया साल इस समय से स्टार्ट शुरुआत होने वाला है। तो परमेश्वर ने बताया था मोशे को कि ये याद रखो कौन सा महीना है वो? वो महीना है जो बाइबल में लिखा है अवीव, और जो मॉडर्न हिब्रू में उसका नाम है Nisan. पहला Nisan बाइबल के अनुसार ये साल का पहला महीना है। ऑफ कोर्स आज के दिन हम लोग देखते हैं कि जो तुतारी का सन, द फीस्ट ऑफ ट्रम्पेट्स, वो इसराइल में मनाया जाता है एज द न्यू ईयर। लेकिन एक्चुअली अगर हम लोग देखेंगे बाइबल में हम लोग टू दो स्पेसिफिक न्यू ईयर्स हम लोग देखते हैं। पहला न्यू ईयर हम लोग देखते हैं जिसको आज के दिन भी कहला जाता है द रिलीजियस न्यू ईयर, और वो है आज का जो समय, इस समय जो हम लोग देखते हैं Nisan महीने का पहला दिन, जो हम लोग ने देखा था हुआ था लास्ट वीक, पिछले हफ्ते बुधवार को। और दूसरा होता है जो कहते हैं उसको सिविल न्यू ईयर, और सिविल न्यू ईयर जो होता है वो तुतारी के सन के, के दिन से स्टार्ट होता है, रोश हशाना के दिन, जो कहते हैं the the first of the civil new year. और और देखिए वो इतना मुश्किल नहीं है समझना, क्योंकि आज के दिन में हम लोग इंडिया में भी ऐसे ही देखते हैं, अलग-अलग कैलेंडर्स पे हम लोग भी जीते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम लोग नया साल हम लोग जैसे मनाते हैं पहला जनवरी हम लोग कहते हैं नया साल है, लेकिन आज के दिन भी मैं कह सकता हूं कि आज का दिन साल का आखिरी दिन है। क्यों? 31 मार्च फाइनेंशियल ईयर पे फाइनेंशियल कैलेंडर पे इंडिया में आखिरी दिन है और कल से पहले अप्रैल से एक नया स्टा, साल स्टार्ट होगा जिसमें हमारा फाइनेंशियल रिटर्न्स कैलकुलेट होता है, हमारे बिजनेसेस इस पे चलते हैं, पूरा इंडियन इनकम टैक्स का सिस्टम उस पे चलता है। तो देखिए इसको समझना इतना मुश्किल नहीं है क्योंकि हम लोग भी यहाँ पे दो दो कैलेंडर्स पे हम लोग जीते हैं। तो इसराइल में भी वही सिस्टम है, एक सिविल न्यू ईयर होता है और एक रिलीजियस न्यू ईयर होता है। परमेश्वर ने मोशे को कहा था कि तुम्हारा नया साल रिलीजियस न्यू ईयर से स्टार्ट होगा, जो है पहला निशान जो हम लोग ने देखा था लास्ट वीक, पिछले हफ्ते बुधवार के दिन पे हुआ था। देखिए ये है बाइबल के महीने। मैंने आपको बताया था कि बाइबल के महीने जनवरी से दिसंबर नहीं है, लेकिन बाइबल के महीने आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं। वो पहला महीना जो है ग्रीन में आप देख रहे हैं, हरे रंग में, वो है Nisan महीना। और Nisan महीना पहला महीना है। और अदार का महीना जो हम लोग देखते हैं नीले रंग में, ब्लू कलर में, वो है आखिरी महीना। तो बारह महीने का जो साइकिल है इस तरीके से हम लोग देख रहे हैं। अब इस समय के बारे में हम लोग देखेंगे कि ये अदार या Nisan का जो पीरियड है जिसमें हम लोग हैं इस समय, इसकी खास बात क्या है वो हम लोग देखने वाले हैं। पहली चीज हम लोग देखेंगे कि परमेश्वर बताते हैं अनुवाद की किताब में ड्यूटेरोनॉमी चैप्टर 16 एंड वर्स 1। यहाँ पे परमेश्वर कहते हैं, परमेश्वर एक तौर से हमें हुक्म दे रहे हैं और कह रहे हैं कि सुनो, इस महीने को तुम याद रखो, इसकी स्मरण करो। अनुवाद 16 और 1 में लिखा है, observe the month of Abib and keep the Passover. Abib के महीने को स्मरण करके अपने परमेश्वर यहोवा के लिए फसह का पर्व मानना। तो एक तरीके से हम लोग देख रहे हैं कि एक हुक्म परमेश्वर हमें दे रहे हैं। क्यों नहीं हम परमेश्वर के वचन को जाने और क्यों नहीं हम परमेश्वर के वचन के अनुसार अपनी जिंदगी को जिए। तो परमेश्वर हमें कह रहे हैं कि इस महीने को तुम याद रखो, और इस समय हम लोग याद रख रहे हैं। रोज हमें याद रखना है क्योंकि हम लोग उस पीरियड ऑफ टाइम में हैं। हम लोग एक्चुअली कई चीज करते हैं जो परमेश्वर के वचन में हम लोग देखते नहीं हैं क्योंकि ट्रेडिशन से आ रहा है। और देखिए कोई ट्रेडिशन गलत नहीं है अगर वो फिर भी हमें परमेश्वर के पास हमें लेके जाने की मदद कर रहा है, लेकिन उससे ऊपर है परमेश्वर का वचन। और परमेश्वर का वचन हमें स्पष्ट तरीके से बता रहा है कि इस समय को हमें याद करना चाहिए।
अब हम लोग देखेंगे कि इस समय में खासियत, खास क्या-क्या चीजें हुआ है जो हम लोग बाइबल में देखते हैं, और कभी-कभार हम लोग ने शायद पढ़ा है ये वचन, ये सब वचन जो हम लोग देखने वाले हैं, लेकिन हमारे ध्यान में नहीं आया। तो इस समय में क्या-क्या खास बातें हुई थी, हुई थी बाइबल में, वो हम लोग कुछ बात देखने वाले हैं। पहले हम लोग देखेंगे निर्गमन के किताब में, निर्गमन 40 अध्याय और 17 वचन, और यहाँ पे लिखा है, दूसरे बरस के पहले महीने के पहले दिन को निवास खड़ा किया गया। आहा, दूसरे बरस के पहले महीना। अभी पहला महीना बाइबल में हम लोग कौन सा महीना देख रहे हैं, कोई हमें बताएंगे? अनम्यूट करके बता सकते हैं पहला महीना कौन सा है?
अमीब का।
अवीव का। ओके, थैंक यू. कोई, कोई तो सुन रहा है मेरी बात को। <laughs> तो बाइबल में लिखा है कि पहला महीना का पहले दिन पे निवास खड़ा किया गया। देखिए, हम लोग ने निवास स्थान पे, अ, जो मोशे ने बनाया उसके बारे में हम लोग ने बहुत, अ, स्टडी अभ्यास किया है। और कौन से दिन को पे उसका इनॉग्रेशन हुआ, हम लोग देखिए चर्चेज में एनिवर्सरीज होते हैं, राइट? लगभग सब चर्चेज में होता है कि ये महीना या ये दिन हमारे चर्च का एनिवर्सरी है और एनिवर्सरी सर्विसेज बना, अ, रचाया जाता है। और निवास स्थान का एनिवर्सरी कौन सा दिन है? ये महीने का पहला दिन। तो देखिए इंपॉर्टेंट है कि नहीं, क्योंकि उस दिन पे हम लोग बाइबल में देखते हैं कि जब मोशे और आरोन और बाकी इज़राइल के लोग ने प्रार्थना किया, हम लोग देखते हैं कि परमेश्वर की शकीना ग्लोरी उतर आया वहां पे। तो हम लोग कह सकते कि जिस समय में परमेश्वर की शकीना ग्लोरी उतर आया, वो ये समय है। महत्वपूर्ण है कि नहीं हम लोग के लिए? Is it important और नॉट? आप सहमत हैं मेरी बात से? है तो प्लीज कहिए आमीन।
आमीन।
ओके, दूसरी चीज हम लोग देखने वाले हैं और वो है शमूएल के किताब में, दूसरा शमूएल 11 और 1। और यहां पे लिखा है कि किस समय राजा लोग युद्ध में जाते थे। तो मैं पढ़ने वाला हूं, यहां पे लिखा है, फिर जिस समय राजा लोग युद्ध करने को निकला करते हैं।
उस समय अर्थात वर्ष के आरंभ में दावीद ने योआब को उसने भेजा उसको युद्ध करने के लिए। किस समय था ये? किस समय राजा लोग युद्ध के लिए जाते थे?
वर्ष के आरंभ में।
वर्ष के आरंभ में। और वर्ष का आरंभ कौन सा है हम लोग देख रहे हैं? Nisan का महीना। मतलब इस समय जो है वो बाइबल के अनुसार हम लोग देखते, जब भी हम लोग देखते बाइबल में युद्ध हो रहा है तो हम लोग देखते कि उस समय था जो जिस समय में हम लोग अभी है, वर्ष के आरंभ में। देखिए बाइबल में लिखा है कि हर चीज का एक समय होता है और हम लोग यही समझ सकते हैं कि बाइबल के दिनों में लोगों के बीच में एक अग्रीमेंट था कि देखिए आपको अगर युद्ध में आना है तो युद्ध में भी हम लोग जाएँगे इस समय में। हर राजा को यह पता था और इसलिए बाइबल में लिखा है कि जिस समय राजा लोग निकलते थे युद्ध के लिए वो वर्ष का आरंभ का समय था। देखिए ये महत्वपूर्ण क्यों है हमारे लिए? क्योंकि हम लोग देख रहे हैं कि आत्मा में ये क्या-क्या चीजें हमारे हो रहा है हमारी जिंदगी में। परमेश्वर ने कैसा माहौल खड़ा किया है। हम लोग कभी कभार कहते रहे कि इस जगह का माहौल ठीक नहीं है, यहाँ पे माहौल लग रहा है कि खुशी का माहौल है, यहाँ पे लग रहा है कि कि, कि दुख का माहौल है, यहाँ पे रोने का माहौल है वगैरह। और इस समय का माहौल कैसा है ये हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे कि बाइबल में, में लिखा है कि ये माहौल था युद्ध का माहौल, ये माहौल था परमेश्वर की शिकीना ग्लोरी उतरने का समय का माहौल था। ओके, तो हम लोग और एक बात हम लोग देखेंगे आगे जाके, और वो है एज़ेकियल की किताब में। और यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि परमेश्वर एज़ेकियल राजा से बात कर रहे हैं, एज़ेकियल नबी से, सॉरी राजा नहीं, एज़ेकियल नबी से बात कर रहे हैं और कह रहे हैं उस नबी से, और मैं पढ़ूँगा यहाँ पे लिखा है कि यहाँ पे कह रहे हैं परमेश्वर कि पहले महीने के सातवें दिन को यहोवा ने ये वचन मेरे पास पहुँचा। कौन कह रहा है ये? एज़ेकियल नबी कह रहा है। कब? पहले महीने, मतलब ये महीना। और फिर इक्कीस वचन में, में लिखा है, हे मनुष्य के संतान, मैंने मिस्र के राजा फिरौन को की भुजा तोड़ दी है। I have broken the arm of Pharaoh the king of Egypt. परमेश्वर क्या कह रहे हैं कि फारो के फारो के भुजा को परमेश्वर ने कब तोड़ा?
वर्ष के पहले महीने में। मतलब ये भी युद्ध के बारे में परमेश्वर बात कर रहे हैं।
Nisan.
इनफैक्ट परमेश्वर एक तौर से एजीकियल नबी को याद दिला रहे थे कि देखो, मैंने फारो को कब तोड़ा? वलनाचक सन के समय में ये कब हुआ? यही महीने में हुआ। मेरी बात समझ में आ रहा है कि थोड़ा हैवी हो रहा है? देखिए, अगर आप <laughs> please response देंगे अच्छा होगा।
Seventh day, seventh day of month. This
Thank you
seventh day of Nisan.
yes so देखिए, परमेश्वर याद दिला रहे हैं एजीकियल नबी को कि मैंने फारो को कब तोड़ा था? यही महीने के समय में। मैंने उनका भुजा को तोड़ दिया। आई ब्रोकन हिज आर्म परमेश्वर कह रहे। कब? पहले महीने में। इन द फ़र्स्ट मंथ तो ये देखिए दोबारा हम देख रहे हैं कि इस समय में परमेश्वर दिखा रहे हैं कि ये युद्ध का समय है। परमेश्वर युद्ध कर रहे हैं इस समय में और परमेश्वर तोड़, परमेश्वर ने तोड़ा था मिस्र देश को और फारो को यही समय में। तो पहली चीज़ हम लोग ने क्या देखा? इस समय में परमेश्वर की उपस्थिति या परमेश्वर की शकीना ग्लोरी हमें दिखाई दिया इस समय में। दूसरी बात हम लोग क्या देख रहे हैं कि ये युद्ध का समय है। जिस समय जो हम लोग देखते दावीद ने योआब को भी भेजा, जो हम लोग दूसरे सैमुअल ग्यारह और एक में हम लोग ने देखा। अब हम लोग देख रहे हैं कि परमेश्वर एजीकियल नबी को बता रहे हैं कि मैंने इसी समय में मिस्र देश को तोड़ा, मैंने इसी समय में फारो के के हाथ को, उनकी भुजा को मैंने तोड़ दिया। और एक चीज़ हम लोग देखने वाले हैं और मैं आपको एक पिक्चर दिखाऊँगा और मेरी रिक्वेस्ट है आपसे कि आप बताइए कि आप क्या, आपको क्या याद आ रहा है इस पिक्चर को देख के।
Lazarus.
ओके, किसी ने लाजरस कहा और कोई कुछ कहेगा? और कोई कहना चाहता है?
Lazarus.
Lazarus, all right. तो हम लोग के पास दो विटनेसेस हैं जिन्होंने कहा लाजरस, और बिल्कुल सही है। तो ये हम लोग देख रहे हैं कि लाजरस जो है अपने कब्र में से बाहर निकल रहा है इस तरीके से। कैसे? अपने <laughs> सब ग्रेव का जो क्लोथ्स है, कपड़े हैं, चारों तरफ़ बंधे हुए हैं। ओके, तो और और सामने प्रभु यीशु मसीह उसको लोगों को दिखा रहे कि देखो ये लाजरस है। तो देखिए, हम लोग समय के बारे में बात कर रहे हैं और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि लाजरस जब मरा और और यीशु मसीह ने उसको जिलाया, वो भी यही समय में ये हुआ था।
और वो हम लोग देख, देखते हैं योहान की किताब में, in the gospel of John ग्यारह अध्याय और पचपन वचन में। अब देखिए ये पूरा जो अध्याय है वो लाजरस के, के जी उठने के बारे में है। पहले तो लाजरस मरा, उसके बाद प्रभु यीशु मसीह वहां पे गए उसके पास, उसको जिलाया यीशु मसीह ने। और फिर बाइबल में लिखा है कि लोग, कुछ फरसी लोग उनके विरुद्ध उठ गए, उनके विरुद्ध खड़े हो गए। और उसके बाद यहाँ पे लिखा है और यहूदी का फसह निकट था। मतलब यही दरमियान, यही समय के दरमियान लाजरस भी मरा और लाजरस जी उठा इसी समय के दरमियान। मतलब हम लोग क्या देखते हैं, हम लोग लाजरस के आ, का जो कहानी में हम लोग एक्चुअली क्या देखते हैं, क्योंकि हम लोग अपने आप को और अपने आप की परिस्थिति को हम लोग वहां पे देख सकते हैं। बाइबल में लिखा है कि लाजरस मर गया, राइट? और इनफैक्ट लिखा है कि जब लाजरस बीमार था तो प्रभु को एक्चुअली खबर भेजा गया था। हम लोग देख सकते हैं, आप खोल सकते हैं मेरे साथ, कोई भी खोल के अगर आप पढ़ेंगे मेरे साथ तो बहुत ही अच्छा होगा। तो हम लोग योहान के किताब में हम लोग देखते हैं ग्यारह अध्याय में कि यहाँ पे लिखा है कि लाजरस परमेश्वर, ये प्रभु यीशु मसीह की जो दोस्त हैं, वो बीमार पड़ गए। और अगर कोई पढ़ेगा, सिस्टर आप पढ़ सकते हैं अगर, तो योहान ग्यारह और चौथा वचन और पांचवा भी पढ़ेंगे।
ये सुनकर यीशु ने कहा कि ये बीमारी मृत्यु के लिए नहीं वरन परमेश्वर के गौरव के लिए है, क्योंकि उसी के द्वारा परमेश्वर के पुत्र का गौरव होना निश्चित है।
हाँ। हाँ,
मार जी।
और पांच और छह भी पढ़ लीजिए।
मार्था, उसकी बहन और लाजर, इनके ऊपर प्रभु यीशु मसीह का प्यार था। इसीलिए जब वो बीमार है ये सुनने के बाद भी वो जहां था उसी जगह पर और दो दिन रुका रहा।
अरे ये बहुत अजीब बात लगता है ना, यहाँ पे लिखा है कि लाजरस बीमार था, प्रभु यीशु मसीह बहुत प्यार करते थे उनसे, लेकिन छठे वचन में लिखा है लेकिन जब उन्होंने सुना कि लाजरस बीमार है तभी भी वो रुके दो दिन और उनके पास नहीं गए वहां पे उनके लिए प्रार्थना करने के लिए। ये अजीब बात नहीं है क्या?
यस।
<laughs> हर जगह में हम लोग देखते हैं कि जब यीशु मसीह को पता चला कि कोई बीमार है तो वो जाते थे वहां पे प्रार्थना करने के लिए उनके लिए। लेकिन उनको जब पता चला कि लाजरस बीमार है तो बाइबल में लिखा है कि वो रुके वहां पे दो दिन, चले भी गए भी नहीं उनके पास।
और आखिर में हम लोग देखते हैं कि लाजरस मर गया और उसके मरने के बाद आराम से फिर प्रभु यीशु मसीह वहाँ पे जाते हैं। देखिए, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जहाँ पे यीशु मसीह थे वो थे जेरूसलम में, जहाँ पे लाजरस मरा वो था बेतनी। बेतनी से जेरूसलम का इतना डिस्टेंस था जैसे आप आ, करीब पाँच से सात किलोमीटर का दरमियान, बस पाँच से सात किलोमीटर का दरमियान जहाँ पे प्रभु यीशु मसीह थे और जहाँ पे लाजरस थे। और पाँच से सात किलोमीटर प्रभु यीशु मसीह नहीं गए, लेकिन वो रुके वहाँ पे और फिर उसके बाद लाजरस मर गए और चार दिन के बाद, उनके मरने के चार दिन के बाद फिर प्रभु यीशु मसीह वहाँ पे गए। ये बातें थोड़ा अजीब नहीं लगता है क्या? अजीब लगता है। और हम लोग देखेंगे कि क्यों प्रभु यीशु मसीह ने किया। देखिए, आप अपने आप को उस समय में और उस परिस्थिति में आप डालिए कि हमारे ज़िंदगी में कुछ अगर तकलीफ़ चल रहा है और हमने प्रभु को पुकारा और प्रभु ने कोई जवाब ही नहीं दिया, और कभी हमें लगता है कि प्रभु हम पुकार रहे हैं आपको, हम प्रार्थना कर रहे हैं आपके पास, हम रो रहे हैं आपके सामने, हम फास्टिंग कर रहे हैं, लेकिन कोई जवाब ही नहीं मिल रहा है। क्या बात क्या है परमेश्वर, क्यों ऐसा हो रहा है? कभी लगता है कि हमारी ज़िंदगी में ऐसी बातें क्यों नहीं लगता है? और मार्था और मिरियम को भी ऐसे ही लगा होगा कि जब हमारे भाई बीमार थे तब कहाँ थे हमारे रब्बाई, कहाँ थे हमारे लीडर? नहीं थे। लेकिन प्रभु के मन में कुछ बात थी और आखिर में वो जब आए, उन्होंने क्या किया? लाजरस को छन से जिला दिया। मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये कौन सा समय में उन्होंने किया? यही समय में। और हम लोग कह सकते हैं कि ये समय है जब परमेश्वर डेफिनेटली आ जाते हैं हमारी परिस्थिति में। हमारा परिस्थिति जो भी हो, हमें अगर लग रहा है कि परमेश्वर नहीं है हमारे पास, हमें लग रहा है कि हमारे चारों तरफ़ बहुत प्रेशर है, बहुत तकलीफ़ है, बहुत कुछ हो रहा है जिससे हम लोग बर्दाश्त भी नहीं कर पा रहे हैं, ये मत सोचिए परमेश्वर नहीं है या नहीं आएँगे। परमेश्वर सही वक्त पे, सही समय पे आएँगे हमें छुटकारा देने के लिए, हमें बचाने के लिए, हमें जय देने के लिए।
आमीन।
प्रभु क्यों आए चार दिन के बाद, वो अलग बाइबल स्टडी है, वो कोई और दिन हम लोग लेंगे, आज के दिन नहीं। लेकिन मैं ये बताना चाहता हूँ कि प्रभु आए वहाँ पे, उनकी परिस्थिति में वो आए। और Nisan महीने से हमें याद करना है कि ये समय है जब परमेश्वर हमारी परिस्थिति में ज़रूर आएँगे और हमें ज़रूर बचाएँगे। आमीन।
और एक बात हम लोग देखेंगे जो हुआ था इसी समय में, और उसके पास हम लोग आ रहे हैं अभी, और वो था जो आपके स्क्रीन पे दिख रहा है जो पिक्चर, वो है कि इज़राइल के लोग निकल गए मिस्र देश में से और उनने लाल समुद्र को पार किया। अब सोचिए उनके मन में क्या हो रहा था उस समय। उन लोग निकल तो गए मिस्र देश में से, वलंडनाचा सन हुआ, फसह का पर्व हुआ, फसह का समय हुआ, लेकिन जब उन लोग आए समुद्र के सामने तीन दिन के बाद, उनको लगा ये क्या हो रहा है, और उन लोग मोस-, मोशे को कोसने लगे, बोलने लगे कि मोशे ये क्या है, क्यों यहाँ पे लेके आए, ताकि हम लोग ये समुद्र में मर जाएं, उससे अच्छा हम लोग मिस्र देश में थे। देखिए इंसान का सोचना भी कैसा है कि हम लोग कितने जल्दी भूल जाते हैं कि परमेश्वर ने क्या किया था हमारे लिए। आज के दिन एक चमत्कार हुआ, लेकिन तीन दिन के बाद जब प्रेशर आता है हमारी जिंदगी में तो हम लोग भूल जाते हैं और हम लोग परमेश्वर को प्रश्न पूछते हैं, परमेश्वर आप कहाँ हो? ये इंसानियत है, ये इंसान का दिल ऐसा ही है। और इस समय में हम लोग देखते हैं कि इंसान का दिल कैसा था, लेकिन हम लोग ये भी देखते हैं कि अब जब इज़राइल के ऊपर इतना प्रेशर आया और उन लोग सोचे कि अब हम लोग मरने वाले हैं, अब हम लोग नाश हो गए, हम, अब हम लोग खत्म हो गए हैं यहाँ पे समुद्र के सामने, परमेश्वर ने क्या किया? परमेश्वर ने पूरे समुंदर को ही परमेश्वर ने खोल दिया और उन लोग सूखे जमीन पे उन लोग ने पार किया और एक साइड से दूसरी तरफ उन लोग गए क्योंकि परमेश्वर उनके साथ थे। तो हम लोग क्या देखते हैं इस समय में, Nisan के समय में, कि ये, ये समय में है जब हम लोग सोचते कि कोई आशा नहीं है हमारी जिंदगी में, कोई भी चीज नहीं मिलने वाला है मुझे, मैं बहुत कोशिश कर रहा हूं लेकिन कुछ नहीं हो रहा है, लेकिन सही समय में परमेश्वर आ जाते हैं हमारी परिस्थिति में और हमें छुटकारा देते हैं। आमीन। और ये हम लोग याद कर सकते हैं कि इस समय में, इस पीरियड में ये हो रहा है हमारे साथ। और फाइनली हम लोग देखते हैं कि Passover का समय, तो Passover के समय में हम लोग जब जा रहे हैं, हम लोग जब अगले हफ्ते में जो क्रिश्चियन चर्च में बोला जाता है पवित्र हफ्ता, the Holy week, हम लोग याद करें कि ये कितना अद्भुत समय है, कितना ब्यूटीफुल समय है आपके लिए, मेरे लिए, हम लोग सबके लिए, क्योंकि परमेश्वर हमें कुछ कहना चाहते हैं कि देखो इस समय में मैंने क्या-क्या चीज किया है इतिहास में।
और हमारे परमेश्वर जो कभी बदलते नहीं है, वही परमेश्वर है जो आज के दिन हमारे साथ है। और क्यों नहीं वही सामर्थ हम लोग आज के दिन में क्यों नहीं देख सकते हैं, जरूर देखेंगे। आपकी परिस्थिति में, मेरी परिस्थिति में, आपके परिवार में, आपके शहर में, आपके चर्च में, हर जगह में जहाँ पे हम लोग परमेश्वर की महिमा देखना चाहते हैं, हम लोग देखेंगे, क्योंकि ये समय है जब परमेश्वर हमें अपनी महिमा दिखाते हैं। There is a time for everything, the Bible says. हर चीज का समय है और ये समय है जब परमेश्वर ने मिस्र देश के हर भगवान को पर, अ, हमारे परमेश्वर ने खत्म कर दिया, हमारे परमेश्वर ने नष्ट कर दिया और दिखाया सबको कि देखो एक ही खुदा है और वो मैं हूँ यहोवा। और आज के समय भी हम लोग देखने वाले हैं कि परमेश्वर दुनिया को अपनी महिमा दिखाने वाले हैं। Let us believe that and let us pray. हम लोग इस तरीके से हम लोग प्रार्थना भी करें, इस तरीके से हमारा विश्वास भी रहे। तो अब हम लोग आगे जाके देखने वाले अभी थोड़ा पासओवर के बारे में, क्योंकि हम लोग अपने आप को तैयारी करने वाले हैं इस पासओवर के समय के लिए। देखिए, पासओवर का समय जब हुआ, हम लोग देखते यही महीने में हुआ था, लेकिन हम लोग अगर देखेंगे कि उसके पहले क्या हुआ था कि मोशे का मुलाकात हुआ था परमेश्वर के साथ सिनाई पर्वत पे, होरेब पर्वत पे, वो जलती हुई झाड़ के सामने, और परमेश्वर ने उसको कहा कि तुम जाओ वापस मिस्र देश में अपने लोगों के पास और उनको कहो कि मैं तुम्हें यहाँ से निकालने वाला हूँ, और फैरो से कहो कि मेरे लोगों को छोड़ दो। और मोशे जाता है वापस अपने भाई आरोन के साथ, उन लोग वापस जाते हैं और परमेश्वर ने बात किया उनसे कि मैं तुम्हें देखो, देखो तुम्हें छुटकारा देने वाला हूँ। और हम लोग उस वचन को इस समय पढ़ने वाले हैं जो हम लोग देखते हैं निर्गमन के, के किताब में, निर्गमन छठा अध्याय छह और सातवां वचन। अगर सिस्टर आप पढ़ सकते हैं तो बहुत ही बेहतर होगा। ऑफ कोर्स आपके स्क्रीन पे भी है, संक्षेप में मैंने डाला है स्क्रीन पे, लेकिन आप पूरा वचन अगर हम लोग पढ़ेंगे, क्योंकि ये बहुत महत्वपूर्ण है आपकी और मेरे जिंदगी के लिए, तो प्लीज पढ़ लीजिए निर्गमन छह, छह और सातवां वचन। को मिल गया?
इस कारण तू जी जी इस कारण तू इस्राएलियों से कह, मैं यहोवा हूँ और तुमको मिस्रियों के बोझों के नीचे से निकालूँगा और उनके दासत्व से तुमको छुड़ाऊँगा और अपनी भुजा बढ़ाकर और भारी दंड देकर तुम्हें छुड़ा लूँगा।
जी।
और मैं तुमको अपनी प्रजा बनाने के लिए अपना लूँगा और मैं तुम्हारा परमेश्वर ठहरूँगा और तुम जान लोगे कि मैं तुम्हारा परमेश्वर यहोवा हूँ जो तुम्हें मिस्रियों के बोझों जी जी
बस बस बस। बस sister thank you very much. तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि परमेश्वर ने चार वादाएँ दिया इज़राइल के लोगों को। चार चीज जो परमेश्वर ने बताया। पहली चीज जो परमेश्वर बताते हैं, कहते हैं कि मैं तुम्हें मुक्त कर दूँगा, पहला वादा। आमीन। दूसरा वादा, मैं तुम्हें बचा लूँगा उनसे।
आमीन।
तीसरा वादा, मैं अपने भुजा बढ़ाकर तुम्हें छुड़ा लूँगा। I will redeem you, मैं तुम्हें छुड़ा लूँगा। और चौथा वादा, मैं तुम्हें अपने प्रजा के रूप में लूँगा और तुम्हारा परमेश्वर बनूँगा। I will take you as my people and I will be your God.
आमीन।
चार वादा है जो परमेश्वर ने दिया इज़राइल के लोगों को। और इसलिए जब हम लोग पासओवर का प्रोग्राम भी करते हैं, हम लोग चार बार ग्रेप जूस पीते हैं। अंगूर के जूस को हम लोग चार बार पीते हैं, जिसको कहते हैं चार कप्स। एक्चुअली चार कप्स होने चाहिए। चार बार पीते हैं उस कप्स में से, क्योंकि हम लोग कह रहे हैं कि ये चार वादा है जो परमेश्वर ने किया था, उसको हम लोग याद कर रहे हैं। मैं तुम्हें मुक्त कर दूँगा, मैं तुम्हें बचा लूँगा, मैं तुम्हें छुड़ा दूँगा और मैं तुम्हें अपना प्रजा बना के तुम्हारा परमेश्वर बनूँगा। कितने सुंदर वादा है जो परमेश्वर ने इज़राइल को दिया, जो परमेश्वर ने आपको और हमें दिया, वो हम लोग याद कर रहे हैं। देखिए, हम लोग पासओवर के समय में जा रहे हैं और मैं थोड़े समय आपको बताना चाहता हूँ, आपको याद दिलाने की कोशिश कि अगले हफ्ते पांच तारीख को हम लोग पासओवर सेलिब्रेट करने वाले हैं, क्योंकि वो, वो फर्स्ट डे है, वो पहला दिन है और वो मेन डे है पासओवर का। फिफ्थ ऑफ अप्रैल, अप्रैल के पांच तारीख को। और जैसे हम लोग हर साल करते हैं, हम लोग इस साल भी हम लोग जो कहते हैं Passover Seder, Passover का डिनर, पासओवर का प्रोग्राम, फसह का प्रोग्राम, वलंडनाचा सन का त्योहार हम लोग मनाने वाले हैं, जैसे हम लोग हर साल करते आ रहे हैं। हम लोग जूम, जूम पे कर रहे हैं, करते थे, अभी भी हम लोग जूम पे करने वाले हैं।
और फ़र्क इतना ही है कि इस बार हम लोग एक चर्च में, चर्च के प्रेमिसेस में हम लोग ये प्रोग्राम को करने वाले हैं। जो हमारे दोस्त हैं पास्टर मार्शल डैनियल, उनके चर्च के प्रेमिसेस में हम लोग ये प्रोग्राम करने वाले हैं, पासओवर का प्रोग्राम। तो मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि हम लोग को इसका तैयारी करना है और किस तरीके से तैयारी करना है वो आज थोड़ा मैं आपको समझाना चाहता हूँ। तो दोबारा मैं उस वचन को मैं रीड हम लोग पढ़ने वाले हैं जो हम लोग ने अभी पढ़ा था, क्योंकि हम लोग याद कर रहे हैं कि परमेश्वर ने क्या वादे दिया था। चार वादे, इसलिए हम लोग चार बार हम लोग लेते हैं उस कप में से, चार बार हम लोग ग्रेप जूस पीने वाले हैं। और वो है पहला वादा कि मैं तुम्हें मुक्त कर दूँगा, दूसरा वादा कि मैं तुम्हें बचा लूँगा, तीसरा वादा कि मैं तुम्हें छुड़ा लूँगा, परमेश्वर कह रहे हैं, और चौथा वादा मैं तुम्हें अपनी प्रजा के रूप में लूँगा और और मैं तुम्हारा परमेश्वर बनूँगा। चार वादाएँ जो हम लोग चार बार ये कप से हम लोग पिएँगे।
आमीन।
तो उसकी तैयारी के लिए कुछ हम लोग आ, हम लोग कुछ चीजें हम लोग को रखना पड़ेगा अपने अपने घरों में, और जितने लोग भी इसमें पार्टिसिपेट होने वाले हैं मैं सबको इनकरेज इनकरेज करूँगा कि हम लोग को पार्टिसिपेट करना अच्छा होगा, क्योंकि परमेश्वर ने अपने वचन में कहा था, और जो हम लोग ने अभी कुछ समय पहले हम लोग ने देखा था कि अनुवाद की किताब में 16 और 1 में परमेश्वर कहते हैं कि फसह को तुम याद करो, इस समय को तुम याद करो। तो हम लोग को याद करना बहुत ही अच्छा होगा। देखिए, हर क्रिस्ती को यह पता होना चाहिए कि फसह से हमारा उद्धार कनेक्टेड है। हम लोग कभी कभार को, को बहुत सी चीजों को ना हम लोग इंग्लिश में हम लोग कहते हैं वी टेक फॉर ग्रांटेड, हम लोग ग्रांटेड ले लेते हैं कि हाँ किया है परमेश्वर ने मेरे लिए, लेकिन परमेश्वर ने किस तरीके से किया, किस समय में किया, क्या परमेश्वर ने तोड़ा शैतान का काम हमें उद्धार देने के लिए, वो सब चीजों से हम लोग को कभी कभार हम लोग उस डिटेल्स में जाते नहीं है, क्योंकि हम लोग ने ले लिया कि अनुग्रह में सब कुछ मिल गया मुझे। लेकिन परमेश्वर कह रहे हैं कि याद करो, हर बात याद करो। और हमें याद करना है कि ये जो फसह है ये यहूदी फसह फसह नहीं है, ये इज़राइल का फसह नहीं है, ये कोई मनुष्य का फसह नहीं है, लेकिन परमेश्वर अपने वचन अपने तोरा में कहते हैं निर्गमन 12 और 11 वचन में कि ये परमेश्वर, ये अदोनाई का, का फसह है। It is the Lord's Passover. ये हमारे परमेश्वर, हमारे पिता परमेश्वर के का ये फसह है। और अगर पर, पिता परमेश्वर का है तो ऑफ कोर्स यहूदी लोगों का है, जरूर यहूदी लोगों का है, लेकिन हमारा भी है जो प्रभु यीशु मसीह के द्वारा इज़राइल में हम लोग जुड़ गए हैं, हमारा भी है। जितने लोग परमेश्वर अदोनाई को, यहोवा को पिता मांगते हैं, परमेश्वर मानते हैं, ये फसह हम लोग सबके लिए है।
और हम लोग देखते हैं गॉस्पेल्स में भी, गॉस्पेल ऑफ लूक दूसरा अध्याय और इकतालीस वचन में कि प्रभु यीशु मसीह ने अपने बचपन से इस फसह के फेस्टिवल को उन्होंने सेलिब्रेट किया, जो हम लोग देखते हैं बाद में भी हम लोग ने आज के वचन में, में से भी पढ़ा था लूका बाईस अध्याय से कि जब उन्होंने अपने शिष्यों के साथ बैठ के उन्होंने इस प्रोग्राम, इस फसह के प्रोग्राम को मनाया।
Amen.
देखिए परमेश्वर हमें याद दिलाते हैं निर्गमन बारह और चौदह अध्याय में, चौदह वचन में, बारह अध्याय और चौदह वचन में कि इस फसह को आपको याद करना है हमेशा और हमेशा के लिए, फॉर एवर। ठीक समय पे उसको याद करना है निर्गमन तेरह और दस दस वचन में, और गिनती नौ अध्याय और दूसरे और तीसरे वचन में यहाँ पे लिखा है एट द डेजिग्नेटेड टाइम, मतलब सही समय में, और उसके कस्टम्स, जो भी उसके कस्टम्स है, जो रीति रिवाज है, वो भी आपको मनाना है। देखिए परमेश्वर ये सब बातें हमें अपने वचन में कह रहे हैं। अब आप कहेंगे ये सब पुराने नियम में, लेकिन नया नियम में कहाँ पे है? और वो नए नियम में हम लोग देखते हैं कि पहले कुरिन्थियन की किताब में पौलुस भी चर्च को लिख रहा है और कह रहा है, कह रहा है पहले कुरिन्थियंस पांचवा अध्याय और सातवां और आठवां वचन में कि हमारा फसह जो मसीह है वो बलि, बलिदान हुआ है, सो इसलिए आओ हम उत्सव की आनंद मनाएं। आमीन। कौन सा उत्सव?
Amen.
आमीन।
वलंडनाचा उत्सव, फसह का उत्सव का हम आनंद मनाएं। और फिर वो कहते हैं कि किस तरीके से, वो हम लोग देखेंगे बाद में।
Yes, amen.
लेकिन पौलुस हमें क्लियरली बता रहे हैं कि फसह के त्योहार का हम लोग आनंद मनाएं। देखिए पांच तारीख को जब हम लोग प्रोग्राम करने वाले हैं तो कुछ कुछ चीजें हम लोग को रखना पड़ेगा साथ में, ताकि हम लोग उसका प्रॉपरली आनंद ले पाए, जो पौलुस कह रहा है कि हम उस, उस फसह का आनंद लेना चाहिए। तो आपका जो प्लेट है, जो तैयारी करे हर घर में, इसका अगर तैयारी कर पाएंगे तो बहुत ही बेहतर होगा। और ये बहुत मतलब मुश्किल नहीं है, इतना भी मुश्किल नहीं है। अगर हम लोग को करना है तो हम लोग अच्छे से कर सकते हैं और हम लोग हर साल कर रहे हैं। तो जस्ट मैं याद दिलाना चाहता हूं क्योंकि कुछ लोग नए हैं हमारे बीच में, तो आपके लिए तो अपना जो प्लेट है वो इस तरीके से दिखना चाहिए, ऐसे हम लोग अरेंज करेंगे। और जो लिस्ट है वो लिस्ट है आपके सामने कि क्या-क्या चीजें का हम लोग को तैयारी करना है। और इसका भी मैं आपको संक्षेप में थोड़ा इसका मतलब मैं बताना चाहता हूं। पहली चीज वो है एक मटन या मतलब मटन या बकरे का, अम, लेग।
टांग का जो एक हड्डी होना चाहिए। अगर अगर मटन का नहीं कर पाएँगे तो चिकन का भी चलेगा, कोई बात नहीं। दूसरा है एक बॉइल्ड एग, और उसको छीलना नहीं है, उसको तोड़ना नहीं है, उसके छिलके के साथ बॉइल्ड एग को रखना है प्लेट में। तीसरा है बेखमीर बाकरी, जो हमें इसराइल से हमें मिला है, हमारे भाई नोएल ने हमें हेल्प किया है। आ, कल रात को मैं उनके साथ था, उन्होंने लेके आए वो आ, इसराइल से कोई लेके आया था, उन उनके पास दिया और उन्होंने हमें दिया है। मैं आपको भी दे दे सकता हूँ अगर किसी को इंटरेस्ट है। अगर आप नहीं ले सकते ये हमसे तो आप अपने घर पे चपाती भी बना सकते हैं, लेकिन पाव यूज नहीं करना है, ब्रेड यूज नहीं करना है, क्योंकि कोई हम लोग को बिना खमीर के साथ इसको खाना है, इसलिए चपाती नहीं तो जो अनलिवन ब्रेड, जो मात्सा जो कहते हैं, वो हम यूज करेंगे। ओके, हर एक के पास अंगूर का दाखरस होना चाहिए। We must have grape juice. तो ये आप घर पे भी बना सकते हो, नहीं तो आप खरीद सकते हैं दुकान से, रियल रियल कंपनी का ग्रेप जूस आता है, वो भी आप लेके रख सकते हैं। फिर आपको मेथी रखना है, मेथी नहीं तो पार्सली को रखना है। फिर आपको मूली, मूली को ग्रेट करके, how do I say grate, घिस करके आपको थोड़ा रखना है, क्योंकि उसको भी हम लोग खाएँगे। फिर एक चीज को बनाते हैं जिसका नाम है खरोसित। खरोसित एक स्वीट डिश है और उसको एप्पल्स, सेब, खजूर, दालचीनी का पाउडर और अखरोट और मधु को मिक्स करके हमें इसको बनाना है। तो इसको पूरा पेस्ट अपने को इसका बनाना है। फिर एक एक प्याला जिसमें नमक का पानी होना चाहिए और आखिर में दो कैंडल्स अपने पास होना चाहिए। अब ये सब क्यों, आप बोले ये सब क्यों हम लोग को करना है? हम लोग देखेंगे कि एक्चुअली प्रभु यीशु मसीह ने भी यही किया था अपने शिष्यों के साथ। <laughs> और इसका लगभग हम लोग एक, एक इसका पिक्चर हम लोग देखते हैं गॉस्पेल्स में, गॉस्पेल ऑफ लूक चैप्टर 22 में, और वो मैं बताऊँगा आपको थोड़ी देर में। लेकिन इसका मतलब क्या है, ये सब का मतलब क्या है? देखिए, हम लोग जब आ, मेथी को खाएँगे, हम लोग नमक के पानी में डिबो के खाएँगे। क्यों? क्योंकि देखिए हम लोग याद कर रहे हैं कि ये हमारा फसह है, ये पासओवर आपका है और ये मेरा पासओवर है। और ये पासओवर में हम लोग देखने वाले हैं हमारे आत्मिक जिंदगी का जर्नी। आमेन। हमारे आत्मिक जिंदगी का जर्नी हम लोग देखने वाले हैं।
ये हम लोग सिर्फ याद नहीं करेंगे कि इज़राइल के साथ क्या हुआ था साढ़े तीन साल पहले, साढ़े तीन हजार साल पहले, लेकिन हम लोग याद करेंगे कि दो हजार साल पहले जो फसह हुआ था कलवरी के क्रूस पे, जब प्रभु यीशु मसीह मरे आपके लिए और मेरे लिए, उसको भी हम लोग याद करेंगे और हम लोग अपने आप को वहां पे डालेंगे, क्योंकि हर चीज में, हर खाने में हम अपने खुद की जिंदगी को हम लोग देखने वाले हैं। आमीन। जब हम लोग इस मेथी को खाएंगे, उस नमक के पानी में डुबा के खाएंगे, हम लोग याद करेंगे कि पाप का जिंदगी कितना कड़वा होता है, क्योंकि जब हम लोग खाएंगे ना तो कड़वापन आता है <laughs> मुंह में, लेकिन हम लोग याद करेंगे कि, कि पाप का जिंदगी कि, कितना कड़वा होता था।
आमीन।
और हम लोग सब पाप में थे, हम लोग सब कोई ना कोई तरीके से मिस्र देश में थे। इज़राइल के लोग सही में मिस्र देश में थे, लेकिन हम आत्मिक रूप में हम लोग कहेंगे कि प्रभु के पास आने के पहले हम लोग भी अपने मिस्र देश में थे, हम लोग भी फरो के गुलाम में, गुलामी में थे, हम लोग भी शैतान की गुलामी में थे। फेरो एक तरीके से शैतान को क्या का रूप है। और हम लोग याद कर रहे हैं कि हमारा गुलामी कैसा था। गुलामी किसी को अच्छा लगता है क्या? कोई है यहाँ पे जिसको गुलामी अच्छा लगता है? नोप, नहीं, बिल्कुल नहीं।
नहीं।
और हम लोग जब इसको डुबा के खाएंगे तो हम लोग कहेंगे कि देखो गुलामी कितना बेकार है, कितना कड़वा है, कितना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है, छी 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 छी। तो ये हम लोग याद करेंगे। देखो ये एक experience, ये एक तजुर्बा होता है। और हम लोग याद कर सकते हैं कि हम लोग बोले और भड़के थे और प्रभु यीशु मसीह ने हमें बचाया। आमीन। और फिर हम लोग जब
आमीन।
Amen.
जब हम लोग चार बार अंगूर के के ड्रिंक के जूस को हम लोग पिएंगे, हम लोग याद करेंगे वो चार वादाएं जो प्रभु ने इज़राइल को दिया था, जो हम लोग ने पढ़ा था अभी इस समय। मैं आपको दोबारा दिखाना चाहता हूँ वो चार वादाएं जो हम लोग देखेंगे, जो परमेश्वर ने इज़राइल को किया था और आपको और हमें भी कर रहे हैं कि मैं तुम्हें मुक्त कर रहा हूं, क्योंकि परमेश्वर ने हमें पाप से मुक्त किया। इसलिए एक बार हम लोग वाइन पिएंगे। वाइन मतलब ग्रेप का जूस, ओके। दूसरे बार हम लोग देखते हैं कि परमेश्वर कहते हैं कि मैंने तुम्हें, मैं तुम्हें बचा लूंगा। परमेश्वर ने हमें बचाया और रोज परमेश्वर हमें बचाते हैं, है कि नहीं? आमीन। फिर तीसरे बार जब हम लोग पिएंगे, हम लोग याद करेंगे परमेश्वर ने कहा था कि मैं अपने भुजा बढ़ाकर तुम्हें छुड़ा लूंगा।
आमीन।
I will redeem you. मैं अपने पास अपने आपको लेके आऊंगा वापस, मैं आपको छुड़ा लूंगा। और परमेश्वर ने हमें छुड़ाया कि नहीं? हम लोग गाते हैं यीशु ने हमें छुड़ाया है पापों की जाल से। तो हम लोग यही चीज याद कर रहे हैं। और फिर चौथा वादा जो परमेश्वर ने किया था कि मैं तुम्हें अपने प्रजा के रूप में लूंगा और तुम्हारा परमेश्वर बनूंगा।
चौथा वादा जो परमेश्वर ने हमें अपने परिवार में परमेश्वर लेके आए हैं। तो इसलिए हम लोग ग्रेप जूस रखते हैं, इसलिए हम लोग चार बार पीते हैं इससे, और उसमें ऑफ कोर्स कम्युनियन का समय भी है। हम लोग ने एक, एक ये जो स्वीट डिश है जिसको हम लोग कहते हैं खरोजित, जो एप्पल्स और डेट्स और सिनेमन और वॉलनट्स और हनी के साथ जो बनता है, क्यों खाते हैं? क्योंकि हम लोग कह रहे हैं कि देखो हम लोग ने पहले चीज कड़वा, कड़वा चीज तो खा लिया हम लोग ने, लेकिन हम लोग मीठा चीज क्यों खा रहे हैं? क्योंकि जब हम लोग प्रभु में आते हैं तो हमारी जिंदगी में मिठास वही लेके आते हैं। आमेन।
आमेन।
मिठास कहाँ से आता है?
आमेन।
हमारे दिल से नहीं, क्योंकि हमारा दिल तो बेकारी दिल है। बाइबल के <laughs> बाइबल के वचन में लिखा है। हमारे घर के पास एक मिठास दुकान है, वहां से मिठास नहीं आता है। मिठास कहाँ से आता है? प्रभु यीशुआ से, खुदा से, जो हमारे दिल को बदल देते हैं, पत्थर के दिल को निकाल के एक अच्छा दिल हमारे अंदर डालते हैं।
परमेश्वर की ओर से।
When we are born again, जब हम लोग का नया जीवन हमें मिलता है, तो हम लोग इसलिए हम लोग खाते हैं, क्योंकि हम लोग ये experience हम लोग कर रहे हैं। हम लोग दो कैंडल्स क्यों जलाते हैं? क्योंकि हम लोग, हम लोग याद कर रहे हैं कि परमेश्वर तुम्हारा उजाला हमारे जिंदगी में है, हमारे घर में है। आपका उजाला जो प्रभु यीशु मसीह ने क्या ने कहा, मैं जगत का उजाला हूं, और उनका उजाला हमारी जिंदगी में है। देखिए हर चीज का एक मीनिंग है। हम लोग व्यर्थ में कोई चीज नहीं कर रहे, लेकिन हर चीज हम लोग कर रहे हैं क्योंकि उसका एक मीनिंग है, उसका एक experience है जो हम लोग भागीदारी ले रहे हैं इसमें। तो मैं इनकरेज करना चाहता हूं आपको कि हम लोग पांच तारीख को हम लोग सेलिब्रेट करेंगे, हम लोग हम लोग ऑब्जर्व करेंगे इस तरीके से, और इसका एक, एक experience हम लोग इसका अनुभव लेंगे अपने जिंदगी में। और, और यही समय में जब हम लोग देख रहे हैं कि Nisan महीना है, इस समय में जो युद्ध का महीना है, जो परमेश्वर अपने महिमा इस महीने में हमें दिखा रहे हैं, इस महीने में हम लोग भी देखेंगे कि इस हमारे, हमारे आत्मिक चाल में, हमारे आत्मिक जीवन में, हमारे रिश्ता में परमेश्वर के साथ हम कौन से साइकिल में हम लोग घूम रहे हैं। साइकिल मतलब इसका चाल कैसे चल रहा है, क्योंकि हर चाल में ना कोई ना कोई स्टेशन आता है। जैसे हम लोग देखते हैं ना कि जब, जब ट्रेन चल रहा है, ट्रेन जब चल रहा है तो एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन तक जाता है। और हमारे जिंदगी में भी ऐसे ही समय आते हैं जब, जब हम लोग चल रहे हैं और जब हम लोग रुक जाते हैं, फिर वापस चलते हैं और वापस रुक जाते हैं, क्योंकि जैसे ट्रेन चल रहा है और स्टेशन पे आता है। तो हमारे आत्मिक जिंदगी में हम लोग को देखना है कि क्या साइकिल में इस समय हम लोग घूम रहे हैं। और दोबारा मैं आपको बताना चाहता हूं कि पौलुस ने क्या कहा था इस समय के बारे में, जिस समय में हम लोग हैं। पौलुस ने कहा था पहले कुरिन्थियंस पांचवा अध्याय और सातवें और आठवें वचन में कि प्रभु यीशु मसीह हमारा फसह है जो मर गया है।
इसलिए इस उत्सव को मनाओ। लेकिन किस तरीके से इस उत्सव को मनाओ, वो पौलुस हमें कह रहा है कैसे हमें मनाना है। और पौलुस कहता है कि आपको इस तरीके से मनाना है कि खमीर के साथ नहीं, बुराई के साथ नहीं, दुष्टता के साथ नहीं, परंतु सिधाई और सच्चाई के अखमीरी रोटी के साथ आपको मनाना है। देखिए, पौलुस क्या दे रहा है इसको, एक स्पिरिचुअल अंडरस्टैंडिंग भी हमें दे रहे हैं इस बात की। और ऑफ कोर्स स्पिरिचुअल अंडरस्टैंडिंग से जो जो फिजिकल चीज है वो रिप्लेस नहीं हो, होता है, लेकिन उसके साथ जाता है, साथ साथ दोनों चल रहे हैं। और पर, और पौलुस कह रहे हैं कि आप फसह के, के पर्व को आप मनाओ, लेकिन आपके दिल की जो एटीट्यूड है, आपके दिल के विचार कैसे होना चाहिए, वो मैं आपको बता रहा हूं, वो सीधाई और सच्चाई और अखमीरी रोटी के साथ बनना चाहिए। पौलुस कह रहा है कि तुम्हारा दिल ठीक होना चाहिए जब तुम फसह के त्योहार को तुम मना रहे हो। तो मैं क्यों कहने की कोशिश ये कर रहा हूं कि जब हम लोग फसह के पीरियड में हम लोग आ रहे हैं, जो पांच तारीख से स्टार्ट होगा, हमारा हम अपने दिल को को देखें, हम अपने दिल की जांच करें कि हमारे दिल में कोई चीज है क्या जो गलत है। क्योंकि हम याद करें कि हम लोग एक समय में हम लोग मिस्र देश में हो, होते थे। एक समय में एक समय था जब हम लोग गुलामी में थे, शैतान की गुलामी के नीचे हम लोग थे, लेकिन प्रभु ने हमें वापस हम हमें बाहर लेके आए। लेकिन कुछ कुछ कभी कभार ना इज़राइल के लोग के, का, का तकलीफ प्रॉब्लम क्या था कि उनको बार बार मिस्र देश में वापस जाना था, और जब भी थोड़ा भी तकलीफ हो, होने लगा वहां पे रेगिस्तान में, बार बार उन लोग ने मोशे से कहा हमें मिस्र देश में वापस जाना है। मिस्र देश कितना अच्छा था हमारे लिए, कितना भलाई था वहां पे, हम लोग कितना अच्छा वहां पे खाना खाते थे, कितना ये था, कितना वो था। हम उन लोग बार बार कंपैरिजन करते थे। क्यों? उनके दिल बार बार वहां पे जा रहा था, उनका मन वापस वहां पे जा रहा था। और कभी कभार हमारा भी बर्ताव ऐसे ही होता है, जब हम लोग गुस्से क्रोधित हो जाते हैं, हम लोगों लोगों से बोलते हैं आ अब मैं अपने पुराने जिंदगी के जैसा मैं बर्ताव करने वाला हूं। देखिए हम क्या कर रहे हैं, हम अपने वापस मिस्र देश में जा रहे हैं, हम अपने मिस्र में जा रहे हैं, हम अपनी गुलामी में वापस जा रहे हैं। किसी ने गलत किया मेरे साथ और हम क्रोधित हो गए तो हम गलत चीज करने लगे, ये कौन सी बात हो गई? हम वापस अपने मिस्र में जा रहे हैं, हम अब वापस अपनी गुलामी में जा रहे हैं। ये इज़राइल के लोगों के साथ हुआ था और कई बार हमारे साथ होता है हमारे क्रिस्ती जिंदगी में भी।
जब हम लोग फसह के सीजन में आ रहे हैं, फसह के टाइम में आ रहे हैं, पौलुस क्या कह रहा है कि अपने दिल की जांच करो, क्योंकि वो चीज नहीं रहना चाहिए आपके अंदर, बुराई नहीं रहना चाहिए आपके अंदर, खमीर नहीं रहना चाहिए आपके अंदर। सीधाई और सच्चाई का अखमीरी रोटी के साथ हमें इस फसह को मनाना है। आमीन।
आमीन।
Amen. Amen.
आपके सामने एक पिक्चर को आप देखेंगे और ये ऐसा पिक्चर है जो लोग एक्चुअली ब्रेड बनाते हैं वगैरह, आपको ये पिक्चर बहुत अच्छा लगेगा क्योंकि ये ब्रेड बनाने का पिक्चर है। और यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कि कोई आदमी गूंद रहा है आटा को और वहां पे आटा है और खमीर भी है। क्योंकि खमीर क्यों डाला जाता है? क्योंकि अगर आप खमीर नहीं डालोगे तो वो फूगेगा नहीं, बड़ा नहीं होगा, और फिर आप ब्रेड पाव वगैरह नहीं बना सकते हैं। और अगर आपको पाव खाने की आदत है, मिसल पाव, वड़ा पाव वगैरह वगैरह, तो आप खमीर खा रहे हो। एक्चुअली बाइबल में लिखा गया है कि खमीर के बारे में, खमीर क्या होता है, कई वचन हम लोग देखते हैं खमीर के बारे में। प्रभु यीशु मसीह ने भी ब-, बात किया खमीर के बारे में, पौलुस भी बात कर रहे खमीर के बारे में। तो खमीर होता क्या है और खमीर से हम याद क्या करते हैं और क्यों फसह के समय में हमें बताया गया कि आपको खमीर नहीं खाना है सात दिन। भाई देखो, बाइबल, बाइबल में परमेश्वर का वचन बहुत स्पष्ट है कि सात दिन आपको खमीर नहीं खाना है। ये हुक्म है परमेश्वर का, ये परमेश्वर का एडवाइस नहीं है, ये सलाह नहीं है, ये परमेश्वर का हुक्म है। सात दिन आपको खमीर नहीं खाना है, सात दिन आपको पाव नहीं खाना है, सात दिन पाव भाजी नहीं खाना है, सात दिन वड़ा पाव नहीं खाना है, सात दिन मिसल पाव नहीं खाना है, सात दिन सैंडविच नहीं खाना है। जैसे एग्जाम्पल दे रहा हूं, ये परमेश्वर का हुक्म है। लेकिन क्यों? क्यों खमीर का फंक्शन क्या है, खमीर का, खमीर का काम क्या है, वो हम लोग देखते हैं कि जो ब्रेड जो लोग बनाते हैं उनको पता है कि खमीर के वजह से फूक जाता है, आटा फूक जाता है। तो बाइबल में इसका चिन्ह या इसका सिंबल या इसका मतलब क्या है, वो हम लोग कुछ एग्जाम्पल्स, अ, देखने वाले हैं जो आपके स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा है। तो एक तो है कि खमीर का मतलब बाइबल में है वो है गर्व या अभिमान, जो इंग्लिश में हम लोग कह सकते हैं प्राइड एंड एरोगेंस। एरोगेंस का मतलब है मैं तुमसे बढ़ के हूं, मैं तुमसे ज्यादा हूं, मैं तुमसे भला हूं, I am better than you, वो एरोगेंस होता है।
जो हिंदी में हम लोग कहेंगे उसको अभिमान। और बाइबल में लिखा गया है कि उसको हटाओ भैया, उसका कोई जगह नहीं है कोई क्रिस्ती जिंदगी में। जो व्यक्ति परमेश्वर के साथ चल रहा है उसकी जिंदगी में इसका कोई जगह है ही नहीं। मैलिस एंड एंगर, क्रोध। मैं इतना क्रोधित हूं इनके विरुद्ध कि मैं उनके साथ बात भी नहीं कर सकता हूं। वो अगर मेरे सामने है मैं तो उसको झापड़ मार लूंगा। वो अगर वो कमरे में है मैं वो कमरे में नहीं आऊंगा, मैं फोड़ डालूंगा ऐसे लोगों को। देखो ये इसका कोई जगह नहीं है हमारे जिंदगी में कि हम लोग परमेश्वर के साथ हैं। ये है खमीर, और बाइबल में लिखा है कि ये खमीर को हटा दो भैया, हटा दो अपने जिंदगी से। भैया मतलब बहन भी। <laughs> पाप and the works of the flesh, मतलब जो हम दुनिया के तौर तरीके परमेश्वर से नहीं लेकिन मेरे मन, मेरा मन ये कहता है करने के लिए, और बाइबल में लिखा है कि हटा दो ऐसी चीज को, हटा दो, क्योंकि हम लोग को चलना है आत्मा के द्वारा, मन से नहीं। पाप को हटाना है। खमीर क्या है हमारी जिंदगी में? पाप है हमारी जिंदगी में। गलत इरादे या गलत विचारे या गलत थॉट्स, गालियां, खमीर वो है हमारी जिंदगी में और हमें हटाना है, हटा देना है इसको। हिपोक्रेसी, ढोंगीपन, जो प्रभु यीशु मसीह ने भी कहा, फरसियों की बात को तुम सुनो लेकिन उनके उनके जैसे तुम मत करो। देखो क्यों कह रहे हैं? क्योंकि प्रभु ने कहा कि उन लोग एक्चुअली ढोंगी है। उन लोग बहुत अच्छे बातें कहते हैं लेकिन खुद अपनी जिंदगी में उन लोग लागू नहीं करते हैं। Their words are great, their, their sermons are fantastic, their preaching is very good, but they don't live it. उनका प्रीचिंग बहुत ही अच्छा है, उनके शब्द, उनके, उनके कहना बहुत ही अच्छा है, लेकिन उन लोग जीते नहीं हैं। और प्रभु ने कहा कि ऐसे ढोंगीपन को तुम हटा दो अपने जिंदगी में से। The Leaven of the Pharisees, जो प्रभु यीशु मसीह ने कहा, ढोंगीपन, दुनिया के तौर तरीके, उसको भी हम लोग कह सकते हैं खमीर। इम्प्योरिटी, अशुद्धता, अलग अलग। देखिए हम लोग इसका बड़ा लिस्ट बना सकते हैं, लेकिन हमें याद क्या करना है कि हम एक, हम एक यात्रा में है परमेश्वर के साथ, और हमारे जिंदगी में भी कभी कभार ये गलत बातें आ सकते हैं, क्योंकि हम लोग इंसान हैं, हम लोग we are not God, thank God कि वी आर नॉट गॉड। लेकिन हमारे अंदर भी गलत चीजें आ सकते हैं, और लेकिन वो पहचानना इंपॉर्टेंट है। अगर आप सोचते हो कि आप परफेक्ट हैं, अगर हम सोचते कि हम परफेक्ट हैं और हम कभी गलती नहीं कर सकते हैं, तो देखिए ये बहुत ही, बहुत ही हम लोग गलत जगह में बैठे हुए हैं।
पहचानना कि हमारे अंदर क्या गलती है और उसको कन्फेस करना परमेश्वर के पास और परमेश्वर के दास के सामने, वो बाइबल में लिखा गया है। और वो कन्फेस करके ही वो खमीर हट हट सकता है हमारी ज़िंदगी में से। जब तक हम लोग पहचानेंगे नहीं कि हमारे अंदर एक गलती है या हमारे अंदर एक कमज़ोरी है या हमारे अंदर एक पाप है, तब तक हम लोग, हम उससे हट नहीं पाएँगे। पहचानना इंपॉर्टेंट है। पहचानना कि हमारे अंदर क्रोध है इंपॉर्टेंट है, तब हम लोग उससे हट सकते हैं। पहचानना कि हमारे अंदर गलत विचारे हैं इंपॉर्टेंट है, तब हम लोग उससे हट सकते हैं। पहचानना कि हमारे अंदर एक बैड हैबिट, गलत गलत आदत है, तब हम लोग इसके उससे हट सकते हैं। जब तक हम लोग पहचानेंगे नहीं, तब तक कोई चीज़ चेंज नहीं हो सकता है। और पौलुस क्या कह रहा है कि फसह के उत्सव को मनाओ, लेकिन यह भी पहचानो कि तुम्हारे अंदर खमीर क्या है और उस खमीर को हटा दो। तो जब हम लोग खमीर को नहीं खाएँगे एक हफ़्ता, शारीरिक रूप में हम लोग आत्मिक रूप में अपने आप को शुद्ध कर रहे हैं उस खमीर में से जो हमारे ज़िंदगी में है। तो वो पहचानना इस समय बहुत इंपॉर्टेंट है जब हम लोग फसह के पीरियड में जा रहे हैं कि और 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 मेरी यही आपसे रिक्वेस्ट है कि आप प्रार्थना करिए, मैं खुद कर रहा हूँ, आप करिए कि परमेश्वर हमें दिखाइए कि हमारे अंदर कमज़ोरी क्या है, हमारे अंदर गलती क्या है, हमारे अंदर पाप क्या है, जिससे हम लोग हट सकते हैं, जिससे हम लोग भाग जा सकते हैं, जिसको हम लोग हटा सकते हैं उस खमीर के साथ इस फसह के पीरियड में। तब ये पीरियड, तब ये फेस्टिवल आपके लिए और मेरे लिए कोई मीनिंग रखेगा। हम लोग सिर्फ़ शारीरिक रूप से नहीं कर रहे, हम लोग हर चीज़ में हम लोग प्रभु को, हम लोग मसीहा को पहचानने और मसीहा हमारे अंदर, क्योंकि कोलोसियंस की किताब में लिखा है the the hope of glory in you which is Christ. मसीह आपके अंदर जो महिमा का आशा रखता है, और वो महिमा का आशा जो जब निकलेगा हमारी ज़िंदगी से, तब सुगंध निकलेगा, तब प्यार निकलेगा, और तब हम जब लोग हमसे मिलेंगे तब सही में परमेश्वर को गौरव देंगे, गौरव देंगे, क्योंकि हमारे अंदर उन लोग प्रभु को पहचानेंगे। आमीन। अगर आप सहमत हैं मेरे साथ तो आप
Amen.
आमेन।
कहिए आमीन।
आमेन।
Amen.
हालेलुया, हालेलुया। और इसलिए पहले योहान की किताब में लिखा है, in John, first John chapter one verse eight and nine, यहाँ पे लिखा है कि if we say we are right, अगर हम लोग कहते हैं कि हम सही है तो हम लोग एक्चुअली गलत हैं। यदि हम अपने पापों को मान ले तो, तो वो हमारे पापों को क्षमा करता है और हमें शुद्ध करता है।
आमेन।
यदि हमने पाप का को पहचान के हमने माना, कन्फेस किया, अगर हमने माना ही नहीं तो देखिए फॉरगिवनेस भी नहीं मिलता है।
ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। हर चीज का प्रोसेस होता है परमेश्वर के राज्य में। और जब हम लोग मानते हैं, जब हम लोग कन्फेस करते हैं, जब हम लोग कहते हैं कि परमेश्वर हमने गलत किया, तब ब्लेसिंग और फॉरगिवनेस आता है हमारे जिंदगी में। मैं थोड़ा और समय लेके खत्म करने वाला हूं। अब हम लोग देखेंगे कि प्रभु यीशु मसीह ने फसह कैसे मनाया अपने लोगों के साथ, और वो हम लोग देखते हैं लूका की किताब में, लूका के अंजील में, लूक चैप्टर 22। पहले वचन में हम लोग देखते हैं कि मात्सा का पीरियड या अनलिवन ब्रेड का पीरियड या बेखमीर बाकरी का पीरियड आ चुका था, जो समय में हम लोग अभी हैं। ओके, और फिर आठवें वचन में प्रभु ने अपने शिष्यों को एक बात उन्होंने कहा, और उन्होंने ये कहा कि यीशु ने पतरस और यूहन्ना को यह कहकर भेजा कि जाकर हमारे खाने के लिए फसह तैयारी करो। तैयारी करो मतलब उसका तैयारी करना पड़ता है, इतना इजीली नहीं होता है। और फिर पंद्रह वचन में प्रभु यीशु मसीह ने क्या कहा, और उसने उनसे कहा, किन से कहा? मतलब अपने शिष्यों से कहा, मुझे बड़ी लालसा थी कि दुख भोगने से पहले ये फसह तुम्हारे साथ खाऊं। दुख भोगने के पहले, before my passion, before I suffer, I want to celebrate the Passover with you. दुख भोगने के पहले मैं ये फसह तुम्हारे साथ खाना चाहता हूं। बड़ी लालसा थी मेरे अंदर। और फिर सत्रह वचन में हम लोग देखते हैं, तब उसने कटोरा लेकर धन्यवाद दिया, ही गेव थैंक्स, और उन्होंने कहा इसको लो और आपस में बांट लो। ओके, और उन्नीस वचन में हम हम लोग देखते हैं, फिर उसने रोटी लिया। तो हम लोग देखिए क्या देख रहे हैं, देखिए मैं आपको क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं कि स्टेप वाइज उन्होंने ये किया। ये ऐसा सिंपल चीज में नहीं था कि पांच मिनट में खत्म होने, होने वाली बात थी। इसका प्रोसेस था, उन्हें एक एक चीज करके किया जो हम लोग कोशिश करने वाले हैं पांच तारीख को करने के लिए, वही प्रोसेस।
वही फसह का खाना, वही तरीके से जैसे प्रभु ने किया। हम लोग बड़े जल्दी से हम लोग इसको देख लेते हैं और खत्म कर लेते हैं, लेकिन हम लोग देखते हैं कि हर चीज प्रभु ने एक एक स्टेप वाइज उन्होंने किया, और वो करना कितना और मीनिंगफुल और कितना और सुंदर बन जाता है। आमीन।
आमीन।
उन्नीस वचन में लिखा है, फिर उसने रोटी ली और धन्यवाद करके तोड़ा।
Amen, amen. Amen.
फिर उसने तोड़ा, हाँ देखिए, प्याला देने के पहल के बाद, मतलब हम लोग देख रहे हैं कि एक प्याला नहीं था, एक से ज्यादा प्याला थे यहाँ पे। आपको स-, बात समझ में आ रहा है? एक प्याला नहीं था, एक कटोरा नहीं था, लेकिन मल्टीपल कटोरे थे। इसलिए पहला प्याला हम लोग या पहला कटोरा हम लोग सत्रह वचन में देखते हैं, और उसके बाद हम लोग और एक प्याला हम लोग देखने वाले हैं बीस वचन में। मेरी आशा है कि आपको समझ में आ रहा है ये बात। ओके, तो उन्नीस वचन में देख रहे हैं, फिर उसने रोटी ली और धन्यवाद करके उसने तोड़ा उस रोटी को, और उसने और उनको यह कहते हुए दी कि ये मेरी देह है, तुम्हारे लिए दी जाती है, मेरे स्मरण के लिए यही किया करो। ओके, और फिर बीस वचन में हम लोग देखते, इसी रीति से उन्होंने भोजन के बाद कटोरा भी ये कहते हुए दिया कि ये कटोरा मेरे उस लहू में जो तुम्हारे लिए बहाया जाता है, नई वाचा है। किसके बाद? भोजन के बाद। मतलब एक पूरा खाना पीना हो रहा था वहाँ पे, जिसको हम लोग कहते हैं Passover Seder, S E D E R, Passover Seder. तो हम लोग देखते हैं कि प्रभु यीशु मसीह ने स्टेप वाइज हर कदम पे उन्होंने ये किया। ये पाँच मिनट के खत्म होने वाली चीज नहीं थी, पाँच मिनट की खत्म होने वाली कम्युनियन नहीं था ये, लेकिन उन्होंने स्टेप वाइज उन्होंने किया। खाने के पहले उन्होंने रोटी लिया, खाने के बाद उन्होंने प्याला लिया, खाने के पहले भी एक प्याला था। वो हम लोग देखते हैं और वो हम लोग करने वाले हैं पाँच तारीख को। उस तरीके से कोशिश करेंगे कि जितना हो सके जैसे प्रभु ने किया उस तरीके से करने वाले हैं। मत्ती छब्बीस और बीस वचन में लिखा है, यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि जब साँझ हुई, तो वह बारह चेलों के साथ भोजन करने के लिए बैठे। बैठे का मतलब क्या है? बैठे का मतलब है आराम से वो कर रहे थे। बैठे का मतलब ये नहीं है कि एकदम ताड़ा ताड़ी हम लोग बंगाली में कहेंगे ताड़ा ताड़ी जल्दी जल्दी से, उस तरीके से नहीं किया, आराम से उन्होंने किया, बैठ के आराम से फसह का खाना उन लोग ने खाया। फसह के पहले प्याला था, फसह के पहले खाने के पहले उन्होंने रोटी तोड़ा, फिर खाना खाया, उसके बाद उन्होंने लोग प्याला लिया। मतलब एक स्टेप वाइज हम लोग प्रोसेस देख रहे हैं और बैठ के आराम से उन्होंने किया, कोई घाई गड़बड़ में नहीं, आराम से दो तीन घंटे का, चार घंटे का, हो सकता है पांच घंटे का प्रोसेस था, मुझे नहीं पता कितने घंटे का है, बाइबल में नहीं लिखा है, लेकिन डेफिनेटली ये घाई गड़बड़ में नहीं हुआ है, आराम से हुआ है। देखिए इस पिक्चर को हम लोग अगर देखेंगे ना तो एक्चुअली पुराने समय में, पुराने जमाने में उन लोग शायद इसी तरीके से बैठते थे, आराम से नीचे नीचे एक ऊपर एक छोटा सा टेबल था, सब पत्थर का ही मोस्टली, और तलित पहन के फेलोशिप था ये, कोई फॉर्मल नहीं था कि कोई स्टेज पे है और कोई लोग नीचे है, नहीं, एक फॉर्मल इनफॉर्मल आराम से जैसे दोस्त लोग बैठ के खा रहे हैं। तो पांच तारीख को यही कोशिश करेंगे कि जितना हो सके हम लोग प्रभु यीशु मसीह ने जैसे किया उस तरीके से करेंगे। एंड आपको जस्ट फाइनली याद दिलाना चाहता हूं कि फसह का जो मेमना था, जो परमेश्वर ने कहा था इज़राइल के लोगों को कि मेमना बिल्कुल क्या होना चाहिए, निर्दोष होना चाहिए, कोई गलत उसका टांग टूटा हुआ नहीं होना चाहिए, कोई चीज गड़बड़ नहीं होना चाहिए उसके अंदर।
Yes, yes, amen.
हम लोग याद कर रहे हैं कि हमारा जो मेमना है प्रभु यीशु मसीह, वो एकदम निर्दोष थे, परफेक्ट थे। He was perfect, there was nothing wrong in him. उन्होंने जिस सब सूली पे अपनी जान दी हमारे लिए, आपके लिए और मेरे लिए, उन्होंने एग्जैक्टली उसी समय में दिया जब मंदिर में उन लोग मेमने को काट रहे थे तीन बजे। It's called the evening sacrifice. तीन बजे शाम को, तीन बजे शाम को प्रभु यीशु मसीह मर गए। कौन से दिन पे? फसह के दिन पे।
जो तोरा में लिखा है, Nisan का चौदहवा दिन, अबीब का चौदहवा दिन, एग्जैक्टली उसी समय के अनुसार उसी दिन पे तीन बजे एग्जैक्टली उसी समय हमारे जो मेमना थे प्रभु यीशु मसीह, उसी समय उनका भी मृत्यु हुआ। आप देख सकते हैं इस पिक्चर को। परमेश्वर ने इज़राइल को कहा कि लहू लो और दरवाजे पे लगाओ, ऊपर लगाओ और साइड पे लगाओ। उसका शेप कैसा हो जाता है? ऊपर लगाओ और साइड पे लगाओ,
क्रॉस के जैसे।
क्रॉस के जैसा। हमारा फसह प्रभु यीशु मसीह क्रूस पे मर गए। उनके सर पे लहू था, उनके हाथ पे लहू थे, उसी तरीके से। आमेन।
Amen.
Yes, amen.
आमीन।
Amen.
The perfect lamb of God, जिसने आपके पाप को, मेरे पाप को अपने ऊपर ले लिया। लेकिन हम लोग एक आखिरी चीज देखेंगे, और वो था कि इजरायली लोगों को परमेश्वर ने कहा था एक बात कि देखो, लहू को आप जरूर बहाओ, डेफिनेटली स्पिल द ब्लड, लेकिन लहू बहाने से बात खत्म नहीं होती है, क्योंकि आपको लहू लेके लगाना पड़ेगा। सिर्फ मेमने को काटने से या लहू बहाने से बात खत्म नहीं हो गई। आपको लहू को लेके आपके चौखटों पे, आपके दरवाजे पे आपको लगाना है। लहू के बारे में जानना बहुत अच्छी बात है, चर्च में जाना बहुत अच्छी बात है, बाइबल स्टडी में जाना बहुत अच्छी बात है, लेकिन जब तक हम लोग उसका experience खुद नहीं लेंगे तब तक कोई भी चीज का बदलाव नहीं आएगा आपकी और मेरे जिंदगी में। और फसह के समय में हम लोग लैम्ब का, मेमने का experience हमें लेना जरूरी है, और इसलिए हर व्यक्ति को मेमना खाना जरूरी होता है, क्योंकि शारीरिक रूप में हम लोग खा रहे हैं और आत्मिक रूप में हम लोग कह रहे हैं कि हम लोग मेमने को अपने जिंदगी के अंदर ले रहे हैं। मेमना प्रभु यीशु मसीह को लेना हमारे अंदर है, मेमने का लहू को अपने जिंदगी पे लगाना, मेमने के लहू को अपने परिवार पे लगाना, मेमने का लहू को अपने दरवाजे पे लगाना, अपने घर पे लगाना, हर जगह पे लगाना जहां पे हम लोग हैं। जब तक हम लोग लगाएंगे नहीं तब तक कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो सिर्फ जानना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन लगाना होता है, और वो होता है experience.
अनुभव लेना, खुद अनुभव लेना। तो इसी के साथ मैं अंत कर रहा हूँ। ये जो स्टडी है, ये जो मैसेज है आज का, I hope कई बात हम लोग ने कवर किया। I hope आपको इससे आशीष मिला है और आप एक्साइटेड हैं। मैं बहुत एक्साइटेड हूँ, हमारे फैमिली बहुत एक्साइटेड है। एंड Pastor marshal ने भी आज ज्वाइन किया।
Yes.
I know he is very excited और पास्टर Vinod excited है, ब्रदर जय एक्साइटेड है, अमोल भाई एक्साइटेड है और आप लोग में से कई लोग एक्साइटेड है।
Yes. Yes, Pastor.
आई I know कि अंकल स्टैनली और फैमिली भी बहुत एक्साइटेड है। कल रात को भी डैडी के साथ उन्होंने कुछ मैसेजेस एक्सचेंज किया। एंड हम लोग सबके अंदर वो एक, एक उत्सुकता पैदा हो रही है कि हम लोग कौन से समय में हैं, परमेश्वर का समय में। और हम लोग सिर्फ ये बात याद रखें कि हमारे अंदर अगर कोई भी खमीर है, हम परमेश्वर के साथ रिश्ता और भी स्ट्रांग करें और कहे परमेश्वर उस खमीर को आप हटा दो मेरे जिंदगी में से। आमेन। सबको शबात शलोम। और अब पास्टर सनी चंद्रा आके हमें आगे चलाने वाले हैं।
So we are now getting ready for the most important period of time in the year for the Christian. को हिंदी में बहुत साधारण, आ, शब्दों में कि साल का सबसे मुख्य पीरियड ऑफ टाइम, हफ्ता हम लोग आ रहे हैं, एंटर कर रहे हैं। हम लोग ये ना देखें कि इस कैलेंडर में ऐसा है या उनके कैलेंडर में ऐसा है, डेट्स वेट डेट्स अपनी जगह रहेंगी, मिस्टेक्स आगे पीछे अपनी जगह रहेंगी, मगर जो हकीकत है कि परमेश्वर के बेटा अपना स्वर्गीय घर छोड़ के आए इस दुनिया में एक ही रीजन से, to die for you and for me, आपके लिए और मेरे लिए मर के अपना खून बहा के हम लोग के ऊपर अपना खून लगाकर हम लोगों को छुटकारा देकर।